देखिए <clears throat> कंपोजिशन का मतलब क्या होता है? कंपोजिट मिला देना, ठीक है। आपने इंग्लिश इंग्लिश में पढ़ा हुआ कंपोजिशन, क्या करते हैं उसमें आप? नहीं, हम ज़्यादा अंग्रेजी हमको नहीं आती, उतनी आती इतनी आती है, खैर छोड़ो, अंग्रेजी में जाएंगे पता उल्टा हो जाए, अंग्रेजी का कंपोजिशन मैथ में ना लगे, ठीक है। दो फंक्शन को कंपोजिट कर देना यानी मिला देना, उसको हम Composition of Function कहते हैं। क्वेश्चन एक तो होता है कि भी प्रैक्टिकली क्वेश्चन कैसे लगाते हैं, एक होता है इसका मतलब क्या होता है। ए का रिश्तेदार बी और बी का रिश्तेदार सी, तो ए का भी रिश्तेदार सी होगा। ए का रिश्तेदार सी है तो सी का रिश्तेदार भी ए होगा, लेकिन रिलेशन हो सकता है, हो सकता है फंक्शन ना हो। फंक्शन और रिलेशन तो अलग अलग बातें होती हैं। ए का रिश्तेदार बी, बी का रिश्तेदार ए, उल्टा बोल रहा हूं, ए का रिश्तेदार बी का रिश्तेदार सी, तो ए का रिश्तेदार भी सी होगा, सी का रिश्तेदार भी ए होगा। रिश्तेदार तो होगा, रिलेशन तो होगा, लेकिन फंक्शन होगा जरूरी नहीं है, क्योंकि फंक्शन के लिए कुछ कंडीशंस वहां पर आती हैं, ठीक है। जरा पहले हम बता देते हैं लफड़ा क्या है। हमने कहा कि सपोज करिएगा ये एक सेट है ए, ये एक सेट है बी, ये एक सेट है सी, है ना, और ए और बी के बीच में एक फंक्शन है एफ। इसको हम इस, ये सेट ए है, ये सेट बी है, ये सेट सी है, इसके एलिमेंट को एक्स लिखते हैं, इसके एलिमेंट को वाई लिखते हैं, इसके एलिमेंट को जेड लिखते हैं। तो अगर ए बी का फंक्शन है एफ, यानी f such that A to B, A to B, तो वाई बराबर क्या लिखा जाता है? एफ एक्स लिखा जाता है ना। यानी इसको क्या लिखा जा सकता है? एफ एक्स लिखा जा सकता है, लिख सकते हैं ना। और जब मैं एफ एक्स लिखूंगा तो आप समझ जाएंगे एक्स किसका एलिमेंट है, <clears throat> ए का एलिमेंट है। मतलब इस केस में ए का एलिमेंट क्या कहलाएगा? डोमेन इस केस में, और बी का एलिमेंट कहलाएगा कोडोमेन, पक्का है ना। अच्छा, अगर बी और सी भी फंक्शन है और ये g such that B to C है, तो बी का फंक्शन बी सी से किससे जुड़ा है? जी से। <clears throat> तो यहां क्या लिखा जाएगा? अगर इसका वाई एलिमेंट है, इसका जेड है, तो क्या लिखेंगे? G Y is equal to Z, ये लिखा जाएगा ना। यानी जेड को क्या लिख सकते हैं? जी वाई, और वाई क्या है? एफ एक्स है, यानी इसको लिख सकते हैं जी ऑफ एफ एक्स लिखा जा सकता है ना।
यानी अब के किसका रिश्तेदार हो गया? अब जरा सावधान, एक्स किसका एलिमेंट है? ए का एलिमेंट है ना। वाई किसका एलिमेंट है? बी का। और जेड किसका एलिमेंट है? यानी ये एक्स किससे जुड़ गया जाकर के? जेड से, मतलब जेड बराबर ही लिखा है ना, यानी कि एक्स किससे जुड़ गया जाकर के, यानी ये कैसे लिखा है? जी और एफ लिखा है ना, तो इसको जी बाइनरी एफ लिखा जाता है, गॉफ। ये बाइनरी ऑपरेशन है। बाइनरी का मतलब होता है दो चीज़ों के बीच में जो रिलेशन होता है। जैसे आप टू प्लस थ्री करते हैं तो ये बाइनरी ऑपरेशन है। बड़े क्लासेस में जाएंगे तो वहाँ एक ग्रुप थ्योरी पढ़ाई जाएगी, यहाँ सेट थ्योरी है, वहाँ ग्रुप थ्योरी है। तो ग्रुप थ्योरी में ये ओ यहाँ लिखा जाएगा, तो आपसे कहा जाएगा two, two O three, A O, O नहीं है वो, ए बाइनरी बी है वो। बाइनरी मतलब होता है दो के बीच में जो रिलेशन होता है उसको बाइनरी कहते हैं। अगर टू इंटू थ्री कर रहे हो तो इंटू क्या है, एक बाइनरी ऑपरेशन है, ठीक है। तो ये जी बाइनरी एफ लिखा हुआ है, शॉर्ट में इसको क्या पढ़ दिया जाता है, गॉफ। तो इसको गॉफ एक्स लिखा जाता है। जब हम गॉफ एक्स लिखेंगे, जरा समझिएगा, तो ये फंक्शन किसके किसके बीच में है, ए से सी के बीच में है। यानी अगर आप लिखेंगे गॉफ सच that ए से सी के बीच में, तो गॉफ के लिए, मैं गॉफ बोल रहा हूं ऐसे गलत है ये, लेकिन मैं बोलूंगा यही, गॉफ के लिए डोमेन क्या है, ए डोमेन है और सी, समझ में आया कि बात, मतलब एफ के लिए ये डोमेन है और ये कोडोमेन है, जी के लिए बी डोमेन है और ये कोडोमेन है, ठीक है, और गॉफ के लिए ये डोमेन है और ये कोडोमेन होगा। अब इसका उल्टा पॉसिबल है नहीं पॉसिबल है वो भी एग्जाम्पल से समझ में आएगा, ठीक है। इसे नोट करिए आप। देखिए एक एग्जाम्पल हम बताते हैं, हो सकता है ये एग्जाम्पल NCERT का हो सकता ना हो, मतलब उससे मतलब NCERT से मतलब नहीं है। जैसे हम आपसे कह दें कि एफ एक्स दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस टू, पहले इसका मतलब समझ लीजिएगा, जो भी एफ के साथ है उसका स्क्वायर कर देना है और उसमें टू प्लस कर देना है, जो भी एफ के साथ है उसका स्क्वायर कर देना है उसमें प्लस टू कर देना है। और जी एक्स दिया हुआ है मान लिया साइन एक्स, मतलब जो भी जी के साथ है वो साइन का एंगल हो जाएगा, जो भी जी के साथ है वो साइन का एंगल हो जाएगा। अब देखो जैसे हम पहला पार्ट आपसे कहते हैं कि गॉफ ऑफ एक्स निकालिए। अच्छा अगर मैं कहूँ कि गॉफ ऑफ एक्स में ये एक्स कहाँ का है, दो में मतलब इसका है, इसका है या इसका है, फिलहाल यहाँ पर आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, ये ए का है। यानी अगर ये फंक्शन जो है f such that A to B है और g such that B to C है, तो ये जो एक्स है वो किसका है, ए का है, ठीक है। फिलहाल यहाँ उसे मतलब नहीं है आपको, है हाँ, एफ एक्स का जो डोमेन है वो गॉफ का डोमेन है, एफ एक्स का जो डोमेन है यानी गॉफ का डोमेन, गॉफ का डोमेन एफ का डोमेन होगा और फॉग का डोमेन जी का डोमेन होगा। लेकिन वो फंक्शन होगा नहीं होगा ये पक्का नहीं है। फंक्शन होने के लिए कुछ कंडीशंस होती हैं जो फुलफिल होनी चाहिए। देखिए ध्यान से, इसको क्या लिख सकते हैं, जी एफ एक्स लिख सकते हैं ना आप, ये लिख सकते हैं ना। हमने कहा जो जी के साथ आएगा वो कहाँ जाएगा, जो जी के साथ आएगा कहाँ जाएगा, साइन का एंगल होगा। यानी कि इसको अगर ध्यान से देखें तो ये साइन का एंगल साइन एफ एक्स हो गया, नहीं समझे? हमने यही तो कहा ना कि जो जी के साथ है वो साइन का एंगल है, जो जी के साथ है वो साइन का एंगल है। और एफ एक्स की वैल्यू आप क्या ने क्या निकाली है, एफ एक्स लिखा है आपने एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो इसकी value x square plus two आ गई, यानी गॉफ एक्स की वैल्यू क्या आ गई, sine x square plus two आ गई। ये पहला इक्वेशन लगाइए। अब देखो, अब जरा फॉग एक्स निकालते हैं। फॉग एक्स का जो एक्स है, यानी फॉग एक्स का जो डोमेन है वो कहाँ का है, वो है गॉफ पे एफ का डोमेन होता है, ये जी का डोमेन होता है। फिलहाल उससे मतलब आपको नहीं है। इसका मतलब ये क्या लिखा है, एफ जी एक्स लिखा है ना, एफ जी एक्स लिखा है ना, और जी एक्स की वैल्यू क्या है, साइन एक्स है। और एफ के साथ जो है उसको क्या करना है, उसका स्क्वायर करना है और प्लस टू करना है, यानी इसमें क्या करना है आपको, साइन एक्स का स्क्वायर करना है और प्लस टू करना है, यानी इसमें क्या करना है, sine square x plus two करना है। क्या दोनों वैल्यू सेम है? तो आप कहेंगे इक्वेशन वन और टू से by equation one and two fog x और गॉफ एक्स इक्वल नहीं होते। समझ में आई बात नहीं आई? हमें उस एक्स से मतलब नहीं है कि डोमेन हो, ये तो एक्स और वाई कुछ भी लिख सकते हो आप, जेड लिख दो, उसे कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि प्रूफ करने को आ गया कि fog is not equal to gof. ये बहुत पूछने पूछा जाता है। अब वो अगर कहीं सिलेबस से ओमिट हो गया अलग की बात है, जनरली ये हीरो है एक तरीके से, ठीक है, नोट करिए इसको। अब हम बात करने जा रहे हैं कि गॉफ और फॉग, हम जब गॉफ बोलते हैं तो गॉफ नहीं है, ध्यान रखिएगा, जी बाइनरी एफ है। जब गॉफ और फॉग बोलते हैं तो उसकी डोमेन और रेंज कैसे डिसाइड होती है, ठीक है। अभी हमने कहा गॉफ फॉग फंक्शन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो जरा इसके बारे में बात करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं। मतलब एक एग्जाम्पल लेके इसको समझाने की कोशिश करेंगे। एफ एक्स बराबर मान लिया हमने टू एक्स ले लिया है, और हमने कहा f such that a to b एक फंक्शन है, फंक्शन है, ये हमने फंक्शन मान लिया है, ठीक है। और जी एक फंक्शन है बी से सी में, और जी एक्स की वैल्यू हमने मान ली है एक्स प्लस टू, ये हमने मान लिया है, एक्स प्लस फाइव मानो, जो हमने माना वही मानो, जिससे कि क्लियर हो जाए। जरा समझने की कोशिश करिए, मैं कुछ एग्जाम्पल लेके चलता हूँ, पहले समझ लीजिए, बाद में लिखिएगा। हमने ये तीन सेट बनाए, एक सेट ए बनाया, एक सेट बी बनाया, एक सेट सी बनाया। क्योंकि हमने फंक्शन माना है इसलिए हम फंक्शन अपने हिसाब से लेके ही चलेंगे। हमने यहाँ पर एलिमेंट अपने आप वन टू थ्री फोर मान लिए, वन टू थ्री फोर अपने आप मान लिए, किस सेट में, ए में, और बी में जो आने वही लिखेंगे। वन रखेंगे तो यहाँ क्या आएगा, टू आएगा, टू रखेंगे तो फोर आएगा, तो एक आएगा, दो दूनी चार आएगा, तीन दूनी छः आएगा, चार दूनी आठ आएगा। सही कह रहा हूँ ना मैं?
तो वन किससे जुड़ेगा? वन से जुड़ेगा। वन वन के साथ मैप होगा, टू फोर के साथ मैप होगा, थ्री सिक्स साथ मैप होगा, फोर यहाँ छूट भी सकता है, फिलहाल हम फिलहाल नहीं छोड़ रहे हैं जानबूझ करके। छोड़ इसलिए नहीं रहे ना कि अगर यहाँ छोड़ दिया ना तो ये इधर फंक्शन बनेगा कैसे, नहीं बन तो जाएगा। फाइव उधर इसके लिए फंक्शन तो है ही है ये, यहाँ टेन हो सकता है, वो तो जानबूझ हमने बोला तुम बोलो, ये यहाँ टेन हो सकता है, हम लिखेंगे नहीं, टेन लिख नहीं रहे ना हम, हम जानबूझ को वही लिख रहे हैं जो लिखना है हमको। अच्छा, जब ये, ये बी से सी में फंक्शन क्या है? जी है इसके। अच्छा, फंक्शन अगर आपको आता है तभी समझ में आ रहा होगा। हम फंक्शन क्या है? जी है, हाँ फंक्शन है जी, कहें मतलब कहना, हाँ, अरे मतलब कुछ भी होगा, फंक्शन है। कहें ये काहे के लिए कहा? अरे कहना इधर से उधर एरो बनाया जाता है, कभी कभी ऐसे बनाया जाता है, कभी कभी ऐसे बनाया जाता है, कभी सीधे बनाया जाता है, वो कोई दिक्कत नहीं है। <laughs> तो समझ लीजिए क्या है, आ, आप जब आप बी से सी जाएंगे तो डोमेन कौन होगा? बी। तो बी को जब वन रखोगे तो यहाँ क्या आएगा? सिक्स आएगा। और यहाँ एक मिनट को ये वन कहाँ से आ गया? अरे भाई टू होगा, क्या देख रहे हो भाई? अरे वाजपेयी जी वैसे टू रखोगे तो कितना आएगा? वो मुझे मतलब आठ आना चाहिए, सात आएगा, और चार पाँच चार नौ आएगा, और छः पाँच ग्यारह आएगा, और आठ पाँच तेरह आएगा। दस भी हो सकता है, फिलहाल दस हम हटाए दे रहे हैं। तो दो सात से जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये इससे जुड़ा हुआ है। अब इसको भूल जाओ, भूल गए, ठीक है। अब मैं आपको गॉफ एक्स दिखाता हूँ, क्योंकि इसका इसका रिलेशन क्या होता है? गॉफ ऑफ एक्स होता है ना। क्यों होता है बता चुके हैं हम आपको। अब देखो हम गॉफ ऑफ एक्स निकालते हैं। जब आप गॉफ ऑफ एक्स निकालेंगे तो गॉफ का जो डोमेन होगा वो किसका होगा? एफ का। एफ के साथ जो डोमेन है, एफ का डोमेन कौन है? ए। तो मैं जरा निकालता हूँ गॉफ ऑफ किस, पहले क्या निकालेंगे? वन। तो गॉफ ऑफ वन को क्या लिख सकते हैं? जी एफ वन लिख सकते हैं, है ना। जी और एफ वन बोले तो टू, एफ वन बोले तो एफ वन बोले तो टू, और जी टू बोले तो सेवन। अच्छा, जब गॉफ ऑफ टू निकालेंगे तो इसको क्या लिखेंगे? G of F two, G of F two, G of F two क्या है? फोर। और ये किसकी वैल्यू, जी फोर की वैल्यू क्या है? नाइन है। जब गॉफ ऑफ थ्री निकालेंगे तो आएगा G of F three, F three बोले तो सिक्स, और जी सिक्स बोले तो एलेवन। गॉफ ऑफ फोर निकालेंगे तो जी ऑफ एफ फोर होगा, तो जी ऑफ एफ फोर कितना है? एट है, और जी एट कितना है? थर्टीन। अब बताओ इस गॉफ की जो डोमेन है वो क्या है?
वन टू थ्री फोर, और रेंज क्या है? सेवन नाइन इलेवन थर्टीन, यानी वन डायरेक्ट सेवन से जुड़ा हुआ है, टू डायरेक्ट नाइन से जुड़ा हुआ है, थ्री इलेवन से है, फोर थर्टीन से है। यानी अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो हम कहेंगे gof such that A to C function exist करता है, जिसका जो डोमेन है वो ए का है और को डोमेन है वो सी का है। तो गॉफ की डोमेन और रेंज डिसाइड हो गई और फंक्शन है ये दिख रहा है। नोट करिए, फिर देखें ना दिखने वाला क्या है। अब देखिए एक चीज़ और, अगर मैं फॉग एक्स लिखता हूँ, फॉग एक्स, तो वैसे तो फॉग एक्स निकालने का तरीका तो भी हम बता चुके थे, वहाँ डोमेन रेंज तो चेक नहीं किया था आपने। तो इसमें जब हम फॉग एक्स लिखेंगे तो फॉग का डोमेन किसका होगा? जी का होगा, पक्का है ना। तो यानी इसको हम लिखेंगे एफ जी सेवन, ये लिखेंगे ना। एक मिनट, अभी अभी ये, ये नहीं, नहीं दिक्कत करें, अभी रुकिए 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 रुकिए, पहले आप फॉग एक्स निकाल लीजिए, वरना उससे आप उल्टा बनाओगे, उल्टा इमेज बनी नहीं है तो खोजते रहोगे। तो आप पहले निकाल ही लो। इसको एफ जी एक्स लिख सकते हैं। वैसे गॉफ को भी हमको निकालना चाहिए था, ये गॉफ दिख रहा था डायरेक्ट, इसलिए हमने डायरेक्ट कर दिया था। देखिए एफ जी एक्स करेंगे ना, और एफ के साथ जो आ रहा है उसका क्या करना है आपको, टू टाइम्स, तो यानी कि ये क्या आ जाएगा, टू जी एक्स आ जाएगा ना, टू जी एक्स, और जी एक्स की वैल्यू क्या है, यानी कि ये टू एक्स प्लस फाइव, यानी कि यह क्या आएगा, टू एक्स प्लस टेन आएगा ना। अच्छा, अब आप फॉग वन निकालते हैं, फॉग सेवन, भाई जब फॉग एक्स का डोमेन कहाँ का लेंगे, नहीं सी का, सी का जो है यानी जी का जो को डोमेन होगा वो गॉफ का, ए, फॉग का डोमेन होगा। तो आपको जी सेवन लिखना पड़ेगा ना, ये फॉग एक्स निकला है ना, तो फॉग एक्स में जब एक्स को सेवन रख दोगे यहाँ पर, तो two into seven plus ten कितना आ जाएगा, fourteen plus ten twenty four आएगा ना। क्या कहीं एग्जिस्ट करता है यहाँ पर ट्वेंटी फोर, कहीं पर ट्वेंटी फोर आएगा ना, गलत लिख गए हम, टू इंटू,
जी का डोमेन होगा।
एक मिनट एक मिनट को फॉग एक्स करेंगे, फॉग एक्स तो एक्स है, हाँ सॉरी सॉरी, ये क्या क्या बता रहे हो तुम, जी का जो डोमेन होगा, अरे यार तुम गलत करा दे रहे हो, जी का जो डोमेन होगा वो फॉग का डोमेन होगा। सही यार, तुम वाजपेयी जी ना हो तो सब गड़बड़े हो जाए हैं, बता सब। एफ जी क्या लिखेंगे, टू, अच्छा ये निकला कितना था, टू एक्स प्लस टेन निकला था ना, तो एफ जी टू निकाल, जी टू निकालेंगे ना, तो टू रखो तो two into two plus ten कितना आएगा, फोर्टीन है कहीं, फोर्टीन, इसका फोर्टीन कहीं कोडो में ना रहा है, तो यही आसपास होना चाहिए ना। अगर मैं आपसे कहूँ कि फॉग ऑफ फोर निकालना है तो F G four fog of four, तो फॉग ऑफ फोर डायरेक्ट रख दो, two into four plus ten, भाई फॉग एक्स निकाल चुके हैं ना आप, यानी कि कितना आएगा, एटीन आएगा, कहीं एग्जिस्ट कर रहा है। तो आप क्या लिखेंगे कि को डोमेन ऑफ, को डोमेन या रेंज, को डोमेन के है या यहाँ क्या रखिए range, range of fog does not exist, does not exist, range नहीं एग्जिस्ट करती मतलब उसका इमेज ही एग्जिस्ट नहीं करता है, इसका मतलब fog does not exist, fog does not exist, ये यहाँ एग्जिस्ट ही नहीं करता है। समझ में बात आई नहीं आई? जो गॉफ फॉग आप does not equal to proof कर रहे थे वो तो प्रूफ हो जाएगा, लेकिन ये मैपिंग ही नहीं यहाँ होगी, ठीक है। मैपिंग होने के लिए भी चेक करना पड़ेगा कि मैपिंग है कि नहीं है, ठीक, नोट करिए इसको। अब उसको थ्योरम कह सकते हैं। <clears throat> कह रहे हैं एक फंक्शन है ए से बी और एक फंक्शन है जी बी से सी, ये दोनों वन वन है। अब वन वन की कंडीशन हम जानते हैं क्या होता है, कैसे प्रूफ करते हैं। तो करना है कि गॉफ ए टू सी भी वन वन होगा। गॉफ एक्स जब करेंगे तो एक्स किसका एलिमेंट होगा, किसका डोमेन होगा, ए का, यानी एफ का डोमेन होगा, यानी ए के एलिमेंट होंगे ना। तो हम क्या करेंगे कि हम, हम गॉफ को वन वन प्रूव करने के लिए क्या करेंगे, गॉफ एक्स वन और गॉफ एक्स टू को इक्वल करेंगे और बाद में प्रूफ क्या कर देंगे, X one is equal to X two. तो हमने मान लिया कि let X one X two दो एलिमेंट हैं, वो किसको बिलोंग करते हैं, वो डोमेन ऑफ गॉफ को बिलोंग करते हैं। और डोमेन ऑफ गॉफ मतलब किसको बिलोंग करते हैं, ए को बिलोंग करते हैं, यही होता है ना। सच that कैसे बनाना कि G binary F X one is equal to G binary F X two, ये दोनों इक्वल हैं, वन वन में यही तो मानते हैं ना। इसको कैसे लिखा जाता है, G F X one is equal to G F X two, ऐसे लिखा जाएगा ना। अब देखो जी कैसा फंक्शन है, वन वन है ना, इसका मतलब F X one is equal to F X two हो जाएगा ना। भाई जी का ये एलिमेंट है ना, G X one is equal to G X two, तो X one is equal to, यानी यहाँ क्या लिखा जाएगा, F X one is equal to F X two, क्यों, as G is one one, ये होगा ना। और इसको अगर F X one is equal F X two है तो X one is equal to X two, क्यों, क्योंकि as F is one one, ठीक है। तो इसका मतलब अब ये क्या प्रूफ हो गया, ये वन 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 किसका प्रूफ हुआ है, गॉफ का ना। सो गॉफ, सो gof is, gof X is one one, समझ में ही बात नहीं। तो गॉफ का वन वन प्रूफ करने का तरीका होता है, ठीक है।
देखिए <clears throat> कह रहे हैं कि अगर F function A to B है, G function B to C है, ये ऑन टू है, तो दिखाइए गॉफ ए टू सी भी ऑन टू होगा। ऑन टू का तरीका क्या होता है, हमको को डोमेन के पास जाना पड़ता है और को डोमेन के एलिमेंट से पूछना पड़ता है कि भाई आपकी जितनी भी वैल्यू है आप सबकी इमेज हो ना, आपका प्री इमेज एग्जिस्ट कर रहा है ना, तो हम यही करेंगे। ठीक है, क्या करेंगे हम, देखिए ध्यान से, ये ऑन टू है ना, इसका मतलब अगर इसकी हम बात करें तो हम कहेंगे कि <coughs> हर वाई की वैल्यू के लिए, हर वाई के लिए यहाँ पर एक एक्स एग्जिस्ट करता है, यानी क्योंकि यहाँ पर जी क्या है, आप लिखेंगे फॉर, वहाँ से शुरू करिए, for all Z belongs to C there exist, sign मालूम है ना आपको, there exist Y belongs to B such that G Y is equal to Z, लिखेंगे ना आप, यही लिखने का तरीका होता है ना कि जेड की क्यों जी ऑन टू है ना, इसका मतलब इसकी हर जेड के लिए यहाँ पर एक वाई होगा, यहाँ जो भी एलिमेंट होगा उसके लिए वहां पर एक वाई होगा, बोले तो एक प्री इमेज होगा। यहाँ पे आ जाओ, क्यों, क्योंकि यहाँ क्या कहा गया as G is on to, तो जी के ऑन टू की कंडीशन यही होती है ना। अब यहाँ पे आओ, एफ भी ऑन टू है ना, as F is onto, F is onto, इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ के हर वाई के लिए यहाँ पर एक्स एग्जिस्ट होगा। For all y belongs to B there exist x belongs to A such that f x is equal to y, हो गया ना। अब बताओ अगर हर z के लिए y exist करता है, हर y के लिए x करता है, तो हर z के लिए तो x करेगा। So for all z belongs to C there exist x belongs to A such that gof, gof x is equal to z, so gof is also onto. समझ में बात नहीं है, gof is also onto. अब चूंकि रियल फील तो कुछ दिया नहीं गया है, ये तो थ्योरम टाइप की है, तो थ्योरम टाइप की तो ऐसे ही प्रूफ होगी ना, ठीक है।